हाय एवरीवन, एक बार फिर से स्वागत आपका। आज एक छोटी सी अपडेट है कि पहले भी कुछ ऐसा हो चुका है कि सरकार चेंज हो गई और भर्तियों का रिजल्ट पेंडिंग रह गया था। रिजल्ट सरकार पिछली निकाल गई थी लेकिन ज्वाइनिंग पेंडिंग रह गई थी। तो ऐसा क्या कुछ हुआ है तो उसी के बारे में आज एक छोटी सी न्यूज़ आई है, तो उसी के बारे में बात करने वाले हैं। तो देखिएगा, आज ये दैनिक सवेरा न्यूज़पेपर में न्यूज़ आई है कि क्या HSSC final result 9 अक्टूबर को घोषित करेगा। तो ये क्वेश्चन मार्क लगा के एक न्यूज़ छापी है उन्होंने। तो 9 अक्टूबर को यानी कि 8 तारीख को आपका जो विधानसभा के जो चुनाव है, यानी कि कल के दिन आपका रिजल्ट आ जाएगा, उसका कौन सी सरकार बनती है। अगर सेम सरकार रिपीट होती है तो आपकी ज्वाइनिंग जल्द से जल्द करवा दी जाएगी, यहाँ पर वही बातें बताई गई हैं। और अगर कोई दूसरी सरकार आती है तो वो इस पर फैसला करने के लिए समय ले सकती है, यानी कि ज्वाइनिंग ज्वाइनिंग है, रिजल्ट है आपका, उस पर फैसला लेने के लिए समय ले सकती है। और पहले क्या कुछ हो चुका है वो देखिएगा कि 2004 के चयनित H C S allied executive branch उम्मीदवारों को 2005 में नियुक्ति नहीं दी गई थी। उन्होंने 2016 में मनोहर लाल सरकार ने ही नियुक्ति दी थी। तो जो 2004 की भर्ती का जिक्र किया गया है, यहाँ पर एच सी एस की भर्ती का जिक्र किया गया है कि 2004 के अंदर उनका रिजल्ट जारी कर दिया सरकार ने, जो भी गवर्नमेंट थी तब, तो उसका रिजल्ट जारी कर दिया और ज्वाइनिंग नहीं दी गई थी उनको। तब चुनाव हुए और सरकार बनती है कांग्रेस की, जैसे कि पता होगा दो भूपेंद्र सिंह हुड्डा की सरकार बनती है। तब उनको जो जो रिजल्ट जारी किया गया था एच सी एस का, उनको ज्वाइनिंग नहीं दी गई। और फिर 2016 के अंदर मनोहर लाल खट्टर ने ही उनको आके ज्वाइनिंग दी थी। तो ये अपडेट आई है आज न्यूज़पेपर में। तो अब शुक्र मनाओ कि सरकार <laughs> बीजेपी की आए और जल्द से जल्द आपको ज्वाइनिंग मिल जाए। अब एग्जिट पोल के अंदर तो कांग्रेस ही बना रहे हैं, अब कांग्रेस की सरकार आएगी तो देखने को रहेगा कितना टाइम सरकार लगाती है, इसमें क्या फैसला लेती है, भर्तियों का रिजल्ट कब तक निकाल देती है। कहा तो उन्होंने वादा तो किया है कि एक महीने के अंदर आपका रिजल्ट ज्वाइनिंग सब कुछ करवा देंगे, दीपेंद्र हुड्डा का जैसे कि आपने बयान भी सुन लिया होगा। और उम्मीद तो यही है कि जल्द से जल्द आपको ज्वाइनिंग रिजल्ट आपका मिल जाएगा। तो और अगर ऐसा कुछ, क्योंकि भर्तियाँ ज़्यादा है, अच्छी अच्छी थोड़ी भर्ती छोटी सी भर्ती थी तो ही उन्होंने जो भूपेंद्र सिंह हुड्डा है उसको इग्नोर कर दिया होगा। लेकिन ये भर्ती अपनी बहुत बड़ी है, तो ये पच्चीस हज़ार के अराउंड आपकी पोस्ट है ग्रुप सी की, और इनको होल्ड पर रखना सरकार कोई भी हो उसके लिए डिफ़िकल्ट होगा। तो ये एक अपडेट थी आज की कि पहले भी कुछ ऐसा हो चुका है कि सरकार बदल गई, ज्वाइनिंग पेंडिंग रह गई, तो क्या कुछ रहा वही इस वीडियो में बात की है आपने। तो और कोई अपडेट आएगी चैनल पर मिल जाएगी वीडियो। तो मिलते हैं नेक्स्ट प्रकार के अपडेट में। धन्यवाद।